दोस्तों अगर आप जयपुर में कोई प्रॉपर्टी सर्च कर रहे हैं रेजिडेंशियल या फिर इन्वेस्टमेंट हिसाब से, तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूं एक JDA approved Project जो रहने वाला है Main डिग्गी रोड पे। डिग्गी रोड से एक किलोमीटर के डिस्टेंस पर आपको ये प्रोजेक्ट मिल जाएगा और बहुत ही अट्रैक्टिव रेट में हम ये ऑफर करने वाले हैं। दोस्तों आपको पता है कि जयपुर की कनेक्टिविटी में डिग्गी रोड का जो नाम आता है वो पहले नंबर पे आता है, जो भीलवाड़ा को जयपुर से कनेक्ट करता है और डिग्गी रोड 300 फीट का रोड है। दोस्तों इसी रोड पर पूरा का पूरा हाउसिंग बोर्ड 750 बीघे में गवर्नमेंट द्वारा डेवलप किया जा रहा है। वहीं बात करें आगे चल के रेनवाल इंडस्ट्री एरिया डिग्गी रोड पर आपको देखने को मिलेगा। गवर्नमेंट प्राइवेट कॉलेज आपको डिग्गी रोड पे देखने को मिल जाता है। पूरा का पूरा एक मार्केट डेवलप किया जा रहा है, एजुकेशन हब डिग्गी रोड पर डेवलप किया जा रहा है। तो डिग्गी रोड आज के समय में इन्वेस्टमेंट या रेजिडेंशियल हिसाब से देखें तो लोगों की पहली पसंद है, लेकिन रेट बहुत ज़्यादा मिलती है। आज मैं आपको एक बहुत अच्छी प्राइस में एक JDA अप्रूव्ड जो है टाउनशिप लेकर आया हूँ। आप देख सकते हैं दोस्तों, इस जो टाउनशिप का नाम है वो है शिव हैबिटेट सिटी। जी हाँ दोस्तों, ये जो प्रोजेक्ट रहने वाला है डिग्गी रोड से एक किलोमीटर के डिस्टेंस पर मिलेगा। और ये जो रोड आप देख रहे हैं ये 100 फीट का रोड है जो डायरेक्टली एक किलोमीटर जाकर डिग्गी रोड को कनेक्ट करेगा। और दोस्तों इस टाउनशिप की अगर हम बात करें रिंग रोड से तो मात्र ढाई किलोमीटर की जो है डिस्टेंस रहने वाली है रिंग रोड से। तो एक बहुत अच्छी प्राइम Location पर आज की वीडियो में लेकर आया हूँ। आप देखेंगे तो दोस्तों पूरी की पूरी जो टाउनशिप है वो डेवलप कर कर दी गई है। टाउनशिप के अंदर आपको 100 फीट, 60 फीट, 30 फीट और 40 फीट के रोड देखने को मिलेंगे। टोटल वैल्यू का 70% तक आपको लोन मिल जाएगा। प्राइस क्या होने वाली है वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले मैं आपको अंदर लेके चलता हूं, अंदर क्या साइज में आपको प्लॉट मिलेंगे, कैसे कैसे आपको यहाँ पर फैसिलिटीज मिलती है, वो सब कुछ इन्फॉर्मेशन मैं दूंगा। तो दोस्तों आ जाइए, सबसे पहले तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि दोस्तों ये जो रोड आप देख रहे हैं, जो टाउनशिप के जो है मेन रोड रहने वाली है वो 60 फीट की रोड रहने वाली है। दोनों साइड आपको ग्रीनरी मेंटेन रखने के लिए यहाँ पर आपको जो है तीन तीन फीट का एरिया ओपन छोड़ा गया, जहाँ पर आप अपनी जो है टाउनशिप का एक लुक इनहेंस करने के लिए ग्रीनरी मेंटेन रख सकते हैं, प्लांटेशन कर सकते हैं। वहीं ये जो आप एरिया देख रहे हैं, मतलब मेन 100 फीट रोड पर कॉमर्शियल जो है अभी आपके लिए ऑप्शन अवेलेबल है। आप चाहो तो कॉमर्शियल पे डील कर सकते हो। ये जो 60 फीट का रोड आगे जा रहा है वो वहां जाकर 100 फीट का एक रोड है, उस 100 फीट के रोड को कनेक्ट करता है। तो मतलब दोनों 100 फीट टाउनशिप के एक अंदर 100 फीट का रोड है और यहाँ पर एक 100 फीट का रोड है, तो दोनों 100 फीट का रोड को ये 60 फीट का रोड कनेक्ट करता है। अगर उस रोड से डिग्गी रोड की अगर दूरी देखेंगे तो मात्र 500 मीटर रह जाती है। इस रोड से देखेंगे तो एक किलोमीटर के आसपास आपको जो है डिग्गी रोड देखने को मिलेगा। अंदर अगर मैं आपको लेके चलूँ तो दोस्तों ये जो 60 फीट रोड है उसके यहाँ से सेक्टर रोड जो जा रहे हैं वो 30 और 40 फीट के देखने को मिलेंगे। इस टाउनशिप में आपको 4 पार्क देखने को मिलता है। आज के समय में इलेक्ट्रिक पोल आप देख सकते हैं लग चुके हैं, स्ट्रीट लाइट लग चुकी है, आपको अंडरग्राउंड पानी की लाइन देखने को मिल जाएगी। तो अगर आप आज इस प्रोजेक्ट पर अपना प्लॉट लेकर रहना चाहते हैं, अपना मकान बनाकर रहना चाहते हैं, तो आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन रहने वाला है, क्योंकि इस प्राइस में अगर आप देखेंगे तो इतनी पास लोकेशन पर आपको कोई भी दूसरी कंपनी का प्रोजेक्ट नहीं मिलेगा। साथ में जेडीए है तो आपको किसी भी प्रकार की टेंशन नहीं लेनी है लोन से रिलेटेड या किसी भी और चीज़ से रिलेटेड। अगर आप वहाँ देखेंगे तो ऑलरेडी जो है वहाँ पर आपको कंस्ट्रक्शन का काम चलता हुआ दिख रहा होगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं तो लोग रह रहे हैं। आपको अगर मार्केट की बात करें, हॉस्पिटल की बात करें, स्कूल की बात करें, कॉलेज की बात करें, तो जो डिग्गी रोड पे Balyawala है वहाँ पर आपको पूरा एक मार्केट कॉमर्शियल जो है एरिया डेवलप मिल जाएगा। साथ में दोस्तों ये जो टाउनशिप रहने वाली है वो KMD मेमोरियल कॉलेज के जस्ट पास में रहने वाली है और इसी के पास में गवर्नमेंट का हाउसिंग बोर्ड पूरा डेवलप किया जा रहा है, जिसके अगर एरिया की बात करें तो लगभग साढ़े सात सौ बीघे में ये वो गवर्नमेंट का एक प्लान है। तो मतलब आने वाले समय में ये मोस्ट डिमांडिंग और कह सकते हैं कि जो लोग इन्वेस्टमेंट के हिसाब से यहाँ पर प्लॉट लेंगे तो उनको एक अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। मैं आपको थोड़ा सा अंदर और लेके चलता हूँ तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये जो साठ फीट की रोड है दोनों साइड आपको यहाँ पर बीच में डिवाइडर देखने को मिल जाता है, जहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अभी पूरी टाउनशिप में डेवलपमेंट के लिए यहाँ पर प्लांटेशन किया जा रहा है। पानी से रिलेवेंट कोई दिक्कत नहीं है, स्ट्रीट लाइट ऑलरेडी लगी हुई है। अगर आप चाहते हैं यहाँ पर मकान बनाकर रहना तो आपको मतलब आज के समय में वो सारी सुख सुविधाएं मिल जाती हैं जो आपको चाहिए होगी अपने घर में। दोस्तों आप लोगों में से बहुत सारे लोग अभी इंतजार कर रहे होंगे कि सर इस टाउनशिप की प्राइस क्या रहने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको कॉमर्शियल और रेजिडेंशियल दोनों प्लॉट मिल जाएंगे। सौ गज से प्लॉट की साइज स्टार्ट हो जाती है और आप चाहे दो सौ गज, तीन सौ गज जैसा आपको चाहिए वैसा आप ले सकते हैं, चाहे रेजिडेंशियल की बात कर ले या कॉमर्शियल की बात कर ले। प्राइस जो रहने वाली है वो मात्र अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास रुपये प्रति गज में रहने वाली है और यहाँ से प्राइस स्टार्ट होगा। अगर आप साठ फीट पे लेते हैं तो थोड़ा सा आपको एडिशनल कॉस्ट पे करनी पड़ेगी। कॉमर्शियल के अदर चार्जेस रहेंगे, उनके लिए आप दिए गए नंबरों पे कॉन्टैक्ट करके इस टाउनशिप के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो स्टार्टिंग प्राइस जो रहने वाली है वो मात्र रहने वाली है अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास रुपये प्रति गज। दोस्तों अगर इस टाउनशिप की बात करें तो दोस्तों ऐसी टाउनशिप आसपास एरिया में आपको नहीं मिलेगी और जो कुछ टाउनशिप है उनमें अगर आप रेट देखेंगे तो आपको बीस, बाईस, पच्चीस, तीस हजार रुपए गज में भी यहाँ पर टाउनशिप मिल रही है। लेकिन डिग्गी रोड के जस्ट एक किलोमीटर के डिस्टेंस पर आपको ये JDA approved टाउनशिप मिल रही है मात्र अट्ठारह हज़ार सात सौ पचास, वो भी टोटल वैल्यू का 70% लोन के साथ में। दोस्तों अगर बात करें इस टाउनशिप में अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो जैसा कि आप मैंने आपको बताया कि हाउसिंग बोर्ड अभी डेवलप होने वाला है, तो जैसे ही वो डेवलप हो जाएगा तो यहाँ पर लगभग रेट में जो इंक्रीमेंट देखने को मिलेगा वो तीन से चार गुना देखने को मिलता है। और वहीं दोस्तों अगर बात करें डिग्गी रोड की तो अभी प्रेजेंट टाइम में डिग्गी रोड दोस्तों सौ से डेढ़ सौ फीट के आसपास का है, लेकिन गवर्नमेंट के प्लान में अगर आप देखेंगे तो डिग्गी रोड 300 फीट का है। अगर वो एक तरीके से डेवलप हो जाता है तो ऑलरेडी यहाँ पर जो रेट हो जाएंगी वो उसी टाइम 2 से 3 गुना बढ़ जाती है। तो अगर आप अभी इन्वेस्ट करते हैं इस टाउनशिप में तो आपको आने वाले समय में अच्छा रिटर्न देखने को मिलता है। जो लोग रेजिडेंशियल हिसाब से प्रॉपर्टी सर्च कर रहे हैं तो उनको जो जितनी भी डेली रूटीन का जो सामान होता है, डेली रूटीन की जो कनेक्टिविटी होती है वो नियर बाई मिल जाती है, उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। वहीं अगर सिटी से कनेक्टिविटी की बात करें तो दोस्तों डायरेक्टली डिग्गी रोड पे जैसे 1 किलोमीटर जाएंगे वहां तक सिटी बस आती है, तो आप डायरेक्टली सिटी से कनेक्ट रहेंगे। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी। तो एक प्राइम Location पर एक बहुत ही ज़बरदस्त अट्रैक्टिव प्राइस में हमने ये JDA approved project आप लोगों के लिए कवर किया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। अगर आपको इस प्रोजेक्ट से रिलेटेड और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप दिए गए नंबरों पे कांटेक्ट कर सकते हैं, अपनी विजिट की डेट फिक्स कर सकते हैं। कोई भी डाउट हो डायरेक्टली आप हमारे एग्जीक्यूटिव को कॉल करके अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं।